सुप्रभात बच्चों, Asha National English School and the Good Shepherd Education Centre से मैं पुष्पा मध्यान्ह संचार माध्यम कक्षाओं में आप सभी का स्वागत है। कक्षा प्रथम के छात्रों के लिए आज का विषय है हिंदी भाषा सागर। बच्चों, आप लोग को मैंने ये कविता कल पढ़ाई थी, अब आज हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है? चलिए खोलते हैं। देखिए, ये वर्ड मीनिंग आप लोगों ने की थी ना कॉपी में, मैंने बताई थी। अब ये प्रश्न उत्तर करेंगे और बाकी की एक्सरसाइज। देखिए बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। बालक हाथ जोड़कर किसे प्रणाम कर रहे हैं? तो आंसर है, बालक हाथ जोड़कर ईश्वर से प्रणाम कर रहे हैं। नंबर दो क्वेश्चन, सभी बालक पढ़ लिख कर क्या बनना चाहते हैं? सभी बालक पढ़ लिख कर महान बनना चाहते हैं। नंबर तीन, बच्चे वरदान में भगवान से क्या मांग रहे हैं? बच्चे वरदान में भगवान से मांग रहे हैं कि हम बड़ों का सम्मान करें, अपने देश की सेवा करें और पढ़ लिख करके बड़े आदमी बने, अच्छे आदमी बने। वे किस देश की सेवा करने की इच्छा प्रकट कर रहे हैं? वे अपने देश की सेवा करने की इच्छा प्रकट कर रहे हैं। नंबर दो देखिए, बच्चे ईश्वर से क्या वरदान मांग रहे हैं? सही पर उचित और गलत पर गलत का निशान लगाओ। का हमारा सब अज्ञान मिट जाए, सही। हम पढ़ लिख कर महान बन जाएं, ये भी सही। बच्चों, बच्चे कह रहे थे ना कविता में, पढ़ लिख कर हम महान बन जाएं। हम किसी का सम्मान न करें, बच्चों ये सही है कि गलत? गलत है ना। हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए, तो ये गलत है। देश का नाम ऊंचा ना करें, नहीं बच्चों, हमें अपने देश का नाम ऊंचा करना है, इसलिए वाक्य गलत है। भारत की सदा सेवा करें, सही। ठीक। अब तीसरा नंबर, दिए गए शब्दों से वाक्य बनाओ। सेवा, इसका वाक्य बनाना है। हम अपने माता पिता की सेवा करते हैं, ठीक है। अब ये देखिए लिखा है बालक, इसका वाक्य बनाना है। हम नादान बालक हैं, ठीक है। देश, हम भारत देश में रहते हैं। आगे देखिए, आओ भाषा सीखें। आ की मात्रा लगाकर अक्षर इस प्रकार लिखे जाते हैं। द, आ की मात्रा आ, दा, त में आ की मात्रा ता। नीचे दिए गए चित्र देखो और शब्दों में आ की मात्रा लगाकर इन्हें पूरा करो। बच्चों, ये क्या है? गाय। गाय है ना? तो ग लिखा है, य लिखा है। तो इसमें गा में जब हम आ की मात्रा लगाएँगे, या लिख देंगे तो गाय। अब इसमें म और ल लिखा है तो माँ में आ की मात्रा लगाएँगे, ला में आ की मात्रा लगाएँगे तो माँ, ला, ये माला है, ठीक? अब ये देखिए नाव है और ये नव लिखा है तो न, ना में आ की मात्रा ना और वा, नाव। इसी तरह देखिए गमला है तो गमल लिखा है, गलत है, ग, म, ला ला की मात्रा लग गई। अब ये आप लोग हमारे साथ बोल के उच्चारण अभ्यास करेंगे। नादान, अभिमान, सम्मान, गुणगान, भगवान। ठीक? अब इधर देखिए मौखिक, आपको ये लिखने नहीं है, मौखिक आंसर देने। हमें किसे प्रणाम करना चाहिए? हमें अपने से बड़ों को प्रणाम करना चाहिए, ईश्वर को प्रणाम करना चाहिए, है ना? हमें किसका सम्मान करना चाहिए? हमें अपने से सभी बड़ों का सम्मान करना चाहिए। बालक किसका वरदान मांग रहे हैं? बालक अपने लिए ईश्वर से वरदान मांग रहे हैं, है ना? अब देखिए पाठ्येतर गतिविधि, भारत में कौन कौन से धर्म के लोग रहते हैं, इनके प्रार्थना स्थलों के नाम ज्ञात करो। बच्चों, भारत में कौन रहते हैं? हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। हिंदू लोग पूजा करने मंदिर जाते हैं, सिख लोग पूजा करने गुरुद्वारे जाते हैं, ईसाई लोग पूजा करने गिरजाघर जाते हैं और मुसलमान लोग मस्जिद जाते हैं। ठीक, अब मैंने आपको सब बता दिया और मैंने आपके लिए ये प्रश्न उत्तर इस कॉपी में लिखे, एक बार देख लीजिए। डेट डाल के संचार माध्यम द्वारा प्रश्न उत्तर इस तरीके से आपको अपनी कॉपी पे लिखने हैं। ठीक है, ओके बाय। इसको एक मिनट दिखाते रहिए।